हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Academic Ace पर। दोस्तों आज मैं आपके लिए botany के BBYCT-135 के बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आई, आई हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं इनको। ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। ओके चलिए ये आपके सारे प्रीवियस क्वेश्चंस जो है वो भी कवर करेंगे। Let's start. So first question is, first question is differentiate between simple and complex tissue and describe any one kind of simple tissue of your choice. इसमें क्या कह रहा है, जो सिंपल और कॉम्प्लेक्स टिश्यू है उनके बीच में डिफरेंस बताना है आपको। अब जो सिंपल टिश्यू है, simple tissues are of three types, parenchyma, collenchyma and sclerenchyma. तो इसमें ना कहता है कि आप अपनी मर्जी का कोई भी एक कर सकते हो एक्सप्लेन, लेकिन मैंने आपकी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग तीनों डाले हैं, ठीक है। Let's start. First of all tissue. Tissue क्या होता है, देखो ग्रुप ऑफ सेल्स। क्या ग्रुप ऑफ सेल्स जब मिलकर क्या करती है, जिनका एक तो सेम ओरिजिन होता है और वो सेम परफॉर्म करती है फंक्शन को, उनको हम क्या बोलते हैं, टिश्यू बोलते हैं। अब टिश्यूज कितने टाइप्स के होते हैं, tissues are of two types. First one is meristematic tissue and second one is permanent tissue. Meristematic tissue क्या होता है, मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज वो टिश्यूज होते हैं जिनके पास क्या होती है, जिनके जिन सेल्स के पास डिवाइड करने की एबिलिटी रहती है। But permanent tissues are those tissues which have lost the capability of the capability of division of the cells. Okay, and permanent tissues are of two types, simple tissue and complex tissue. Simple tissue में क्या होता है, सिंपल टिश्यू में जो सारे की सारी सेल्स होती है ये सिंगल सेल से मिलकर बनती है। अब यहाँ पर क्या होता है, आपके three types of simple cells आ जाएंगे, आपके पैरेन्काइमा आ जाएगा, collenchyma and sclerenchyma. Now move to the next question, complex tissue. Complex tissue में क्या होता है, यहाँ पर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल से मिलकर बने रहते हैं। इसमें क्या आता है आपका जाइलम एंड फ्लोएम आता है, जो क्या करने वाला है आपका डिफरेंट टाइप ऑफ सेल्स को कंसिस्ट करेगा। Now move to the next. अब इसमें हम फर्स्ट पढ़ेंगे सिंपल टिश्यू में पैरेन्काइमा। सो पैरेन्काइमा क्या होता है, parenchyma they consist least specialised and least differentiated cells. यहाँ पर क्या रहती है, जो इनकी सेल्स होती है वो सबसे कम स्पेशलाइज्ड और सबसे कम डिफ्रेंशिएटेड होती है, लिविंग सेल्स होती है। ओके, नेक्स्ट कहता है इनको हम क्या कह सकते हैं, regarded as the basic ground tissues from which all specialised cells might have developed. मतलब यहाँ से जो सारी के सारी स्पेशलाइज्ड सेल्स है वो क्या होने वाली है, वो डेवलप होने वाली, इसीलिए हम इनको बेसिक ग्राउंड टिश्यूज़ भी बोल सकते हैं। ओके, अब जो इसकी सेल वॉल होती है, सेल वॉल कैसी बनी होती है, इसकी सेल वॉल थिन होती है और मेडअप ऑफ होती है सेलुलोज से। ये कॉम्पैक्टली अरेंज रहते हैं या फिर आप कह सकते हो ये लूजली अरेंज रहते हैं, जिनकी वजह से इनके बीच में इंटरसेलुलर स्पेस होता है। ये इनके पास एक एबिलिटी होती है दोबारा से रिगेन करने की, डिवाइड करने की। ओके, अब इसकी लोकेशन मतलब ये कहाँ पर सिचुएटेड होती है, ये most common type of tissue है जो कि सभी पार्ट्स ऑफ द प्लांट्स में रहता है, जैसे पिथ हो गया, कॉर्टेक्स हो गया, cortex region of stems, roots हो गया, fleshy tissues of fruits and sheaths, photosynthetic leaves and rays of secondary xylem and phloem as well as the axial Axial secondary xylem and secondary phloem. अब इसके फंक्शंस की बात करेंगे। अब इसका फंक्शन क्या होता है, ये जो सेल्स होती है वो बहुत ज़्यादा फिजियोलॉजिकली क्या होती है, बहुत ज़्यादा एक्टिव रहती है और ये पार्टिसिपेट देख लेते हैं किस किस मोटा मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करती है। सिंथेसिस में पार्टिसिपेट करेगी, सिंथेसिस हो गया, स्टोरेज ट्रांसपोर्ट ऑफ मेटाबोलाइट्स हो गया, ओके, वाउंड हीलिंग के लिए, रिपेयर के लिए और रीजनरेशन के लिए। अब जो पैरेन्काइमा सेल्स होती है ये भी दो टाइप्स की हो सकती है, collenchyma and aerenchyma. Collenchyma cells कौन सी होती है, इनके पास ये क्लोरोफिल कंसिस्ट करती है जिसकी वजह से फोटोसिंथेसिस कर पाएंगे। अभी फोटोसिंथेसिस कर पाएंगे इसी वजह से हमने इनको क्या बोल दिया, कोलनकाइमा सेल्स बोल दिया। नेक्स्ट आता है एरेनकाइमा सेल्स। एरेनकाइमा सेल्स जो होती है ये आपको वाटर वाले प्लांट्स में देखने को मिल जाएंगी। अब इसमें क्या होता है, जो वाटर प्लांट्स होता है उनमें आ, क्या बोलते हैं, वाटर जो होता है वाटर कैविटीज़ बन जाती है। वाटर कैविटीज़ बनने की वजह से उसमें एयर आ जाती है और एयर की वजह से वो वाटर नीचे पानी में नहीं डूबता, ऊपर फ्लोट करता रहता है। ओके, उसको हम बोलते हैं एरेनकाइमा। इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं। देखो ये क्या है, इसकी बाहर वाली सेल वॉल हो गई, किससे बनी हुई है, ये बनी हुई है सेल वॉल बनी हुई है सेलुलोज से। इनके बीच में क्या है, इनके बीच में इंटरसेलुलर स्पेस है। ओके, बीच में साइटोप्लाज्म हो गया और ये बड़े बड़े आपको क्या दिखाई दे रहे हैं, वैक्यूल्स हो गए। इसमें जो न्यूक्लियस होता है ये छोटा होता है। Okay, now move to the next collenchyma. Collenchyma क्या होता है, ये एपिडर्मिस के नीचे रहता है, मिड रिब के नीचे और बेस ऑफ लीफ स्टैक में रहता है। इसकी शेप कैसी होती है, ओवल हो सकती है, पॉलीगोनल हो सकती है, कॉम्पैक्टली सेल होती है, जिसका मतलब क्या हो गया, इनके बीच में इंटरसेलुलर स्पेस नहीं होता या फिर होता है तो बहुत कम अमाउंट में होता है। ये these are also living cells. जो इनकी सेल वॉल है वो क्या रहती है, वो अनइवन रहती है और अन इरेगुलर रहती है और कहीं कहीं से वो थिक रहती है। और ये रिच किस में रहती है, पैक्टीन में रिच रहती है। ये हम कह सकते हैं इनकी जो सेल वॉल है is made up of pectin. Okay, now move to the next. जो इसकी सेल वॉल होती है अब वो कॉर्नर पे से थिक रहती है। अब इसके फंक्शंस देख लेते हैं, फंक्शंस क्या क्या है। ये मैकेनिकल सपोर्ट देगा, ठीक है, प्राइमरी ऑर्गन्स को, जैसे यंग स्टेम्स हो गई, हाइपोकोटिलिडन्स हो गया, पेडिकल्स हो गए, पेडेंकल्स हो गए। अभी क्या करते हैं, ये फ्लेक्सिबिलिटी भी प्रोवाइड करते हैं। अब इसकी deposition of primary cell wall की थिकनिंग्स पर कोलेनकाइमा को हमने कुछ पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है। हम कुछ इसकी जो पार्ट्स है वो देख लेते हैं, कुछ टाइप्स में डिवाइड कर रखा है। फर्स्ट आता है एंगुलर। एंगुलर में क्या होगा, जो कॉर्नर्स है वो क्या होंगे, वो थिक होंगे। टेंजेंशियल में क्या होगा, इनर और आउटर टेंजेंशियल वॉल्स क्या होंगी, इसकी थिक रहेंगी। एनुअल में क्या होगा, जो वॉल्स है वो यूनिफॉर्मली थिक रहेंगी। लैक्यूलर में क्या होगा, लैक्यूलर में जो प्राइमरी सेल वॉल है वो क्या रहती है, वो प्रेजेंट रहती है।
At the places where the cell wall is in direct contact with intercellular space, जहाँ पर इंटरसेलुलर स्पेस होगा उसके डायरेक्टली जहाँ पर भी ये थिकनिंग्स प्रेजेंट होंगी उनको हम क्या बोलेंगे, लैकुनर बोलेंगे। इसका स्ट्रक्चर देख लो, इसके स्ट्रक्चर में ही हो गया। देखो इस साइड में आपको डिपोजिशन दिखाई दे रहा होगा। ये डिपोजिशन क्या होता है, डिपोजिशन थिकनिंग कॉर्नर्स होते हैं, बीच में इनके वैक्यूल्स होता है, यहाँ पर इसके साइड साइड में क्या होगा, सारा साइटोप्लाज्म होगा और इसका न्यूक्लियस होगा। Okay, now move to the next question, sclerenchyma. Now third आती है आपकी स्केलन काइमा। स्केलन काइमा कहाँ पर होती है, क्या स्केलन काइमा मिलती कहाँ कहाँ पर है? ये स्टेम्स में मिलती है, around the vascular bundle, vascular bundle के अराउंड मिलेगी, coat of covering of seeds में मिलेगी। अब ये मेन बात है, यहाँ पर ही डेड टिश्यूज होता है। ओके, स्केलन काइमा कैसा है, अगर आपसे पूछे लिविंग है या डेड है तो आप क्या बोलोगे, डेड टिश्यू है। ये कॉम्पैक्टली पैक्ड रहता है, जिसका मतलब क्या हो गया, यहाँ पर इंटरसेलुलर स्पेस नहीं होता है इनके बीच में। ये क्या होती है, थिक सेल वॉल होती है, जो जिसमें क्या रहता है, लिग्निन रहता है। देखो जहाँ पर लिग्निन होगा वहाँ पर आप समझ जाना कि वो जो सेल्स है वो डेड है, ठीक है। Deposition of lignin means these are the cells of dead cells. Okay, अब इन सेल्स के पास क्या रहता है, ये प्रोटेक्टिव, ये प्रोटेक्शन में हेल्प करती है, सपोर्ट करती है और फंक्शन को और उनकी through out the plant body को। अभी दो टाइप्स की होते हैं, फाइबर्स हो गया और स्केलेट्स हो गया। फाइबर्स पढ़ लेते हैं, ये इलोंगेटेड होती है, इसमें नैरो सेल्स होती है और इसके टैपरिंग एंड्स होते हैं। सेकेंडरी वॉल इसकी क्या रहती है, फाइबर्स की वो थिक रहती है। ये क्या बनाते हैं, मेजर कंपोनेंट्स बनाते हैं जाइलम टिश्यू का। They are lignified and non living hence incapable of further growth and division. ये नॉन लिविंग रहती है, जिसकी वजह से क्या रहती है, इनमें ग्रोथ आगे नहीं हो पाती है। नाउ इसकी फिगर देख लेते हैं, इसकी फिगर कैसी होती है। देखो अभी इसमें बोला था ना टैपरिंग एंड्स होते हैं, टैपरिंग एंड्स होते हैं, तो ये इसके क्या हो गई, ये इसके टैपरिंग एंड्स हो गए। इसका जो ल्यूमेन है वो क्या हो गया, वो नैरो हो गया। ओके, इसकी जो वॉल्स है वो क्या हो गई, थिक हो गई। ओके, अब इलोंगेटेड हो गया और ओके, अभी क्या करते हैं, ये इसका मेनली कहाँ पर मिलती है, प्राइमरी प्लांट्स में मिलती है, प्राइमरी प्लांट पार्ट्स में मिलती है, जैसे पेरिसाइकल हो गया, हाइपोडर्मिस हो गया, बंडल शीथ हो गया, पिथ्स हो गया, ठीक है। अब इनका फंक्शन क्या रहता है, मैकेनिकल सपोर्ट देंगे और इसमें जो पिथ्स होते हैं वो क्या रहते हैं, वो अनब्रांच्ड रहते हैं। नाउ स्केलेट्स, स्केलेट्स क्या होते हैं, ये ब्रॉड होते हैं, ब्लंट एंड वॉल्स होती है इसकी, जो इसके पिट्स होते हैं वो ब्रांच्ड होते हैं। ये मेनली ओरिजिनेट कहाँ पर होते हैं, in the vicinity of the midrib और both in the midrib and leaf margins. They can be different shapes. अब इनकी शेप्स क्या हो सकती है, डिफरेंट हो सकती है। अब इनको हम किस वजह से जानते हैं, इनका फंक्शन क्या होता है, ये भी मैकेनिकल सपोर्ट देंगे, प्रोटेक्शन देंगे और ये क्या करेंगे, क्योंकि ये हार्ड होते हैं, हार्ड होने की वजह से ये हर्बीवोरी होते हैं। इसका मतलब क्या है कि कोई भी प्लांट, सॉरी, कोई भी एनिमल इनको नहीं खा पाएगा। ओके, अब ये भी ना कुछ टाइप्स की हो सकती है। अब हम किसकी बात कर रहे हैं, स्केलरेट्स की टाइप्स की बात कर रहे हैं।
सो स्कैलरिड्स के टाइप्स देख लेते हैं। फर्स्ट आता है एस्ट्रोस्कैलरिड्स। एस्ट्रोस्क्लेरिड्स में क्या होगा, ये ब्रांच स्कैलरिड्स होगी, इनमें ल्यूमेन इनका बड़ा होगा। ब्रैकिस्क्लेरिड्स में क्या होगा, स्टोन शेल्स की तरह होती है। फिलीफॉर्म में क्या होगा, ये इलोंगेटेड और सिलेंडर सेल्स होती है। ओस्टोक्लेरिड्स में बोन की शेप के जैसी होगी और मैक्रोस्क्लेरिड्स में इनका जो ल्यूमेन है होता है वो ल्यूमेन थोड़ा बड़ा होता है। Okay, now move to the next question. यहाँ पर आपका फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट होता है। आप इनके स्क्रीनशॉट लेते रहना जिससे आपको ये याद करने में हेल्प हो जाए। Okay, now move to the next question. List the characteristics of meristematic tissue and describe their properties. अभी मैंने आपको मेरिस्टेमेटिक टिश्यू बता दिया है। मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज़ क्या होते हैं, वो ग्रुप होता है किसका, अनडिफ्रेंशिएटेड सेल्फ न्यूगेनिंग सेल्स का, जो क्या करता है, जो मोस्ट ऑफ द प्लांट्स में राइज होता है। ओके, अभी क्या मिलता कहाँ पर है, ये मिलता है आपको टाइप्स ऑफ रूट्स पर, स्टैम्प्स पर, बर्ड्स और नोड्स, सॉरी ये नोट्स नहीं है, नोड्स है, N O D A E S, nodes of stems पर। ओके, जो सेल्स है मेरिस्टेमेटिक टिश्यू की वो क्या रहती है, वो बहुत ज़्यादा स्मॉल रहती है, इमेच्योर रहती है, जिसकी वजह से वो क्या कर पाते हैं, कॉन्टिन्यूस डिवीजन कर पाते हैं। इनके पास एक लार्ज न्यूक्लियस, न्यूक्लियस रहता है और लॉट्स ऑफ वैक्यूल्स रहते हैं। मेरिस्टेमेटिक सेल्स क्या हो सकती है, ओवल हो सकती है, राउंडेड हो सकती है, पॉलीगोनल हो सकती है। इनके बीच में इंटरसेलुलर स्पेस एब्सेंट रहता है। अब इसकी मेन कैरेक्टरिस्टिक्स सेल्स क्या होंगी, ये क्या होती है, लिविंग होती है, थिन होती है, सेलुलोज होती है, सेलुलोज वोल्ड सेल्स होती है। नेक्स्ट क्या आ जाएगी इसकी, नेक्स्ट आती है ये जो सेल होते हैं कंटेन करते हैं डेंस, डेंस प्रोटोप्लाज्म को और कॉन्स्पिकुअस न्यूक्लियाई को। सेल्स इसकी स्फेरिकल, ओवल और पॉलीगोनल होती है शेप में। वैक्यूल्स क्या होते हैं, छोटे रहते हैं। अब इनकी लोकेशन के अकॉर्डिंग प्लांट बॉडी की, प्लांट बॉडी में मेरिस्टम को दो पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है, एक सैम में एक रैम में। सैम क्या होता है, shoot apical meristem and root apical meristem. That means ये क्या करने वाले, it gives rise to the organ like stem, leaves and flower. मतलब ये ऊपर वाले पार्ट को राइज करने वाले हैं और रैम में ये रूट के पार्ट्स को ग्रो करने वाले। ओके, अब इसकी प्रॉपर्टीज ऑफ मेरिस्टम में कैरेक्टरिस्टिक्स की जैसी आ जाती है। Okay, now move to the next question. Question is list various theories of shoot apical organization and describe any one of them with a labelled diagram. ये आपके सारे प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस हैं, तो अगर आप इनको एक बार देख ही जाओगे तो हो सकते हैं कि रिपीट हो जाए क्वेश्चंस। ओके, सो आप इसमें देख लेते हैं जो शूट एपिकल ऑर्गेनाइजेशन थ्योरीज है वो चार दी गई है। फर्स्ट आती है apical cell theory, histogen cell theory, tunica corpus theory और टिश्यू डिफरेंशिएशन थ्योरी। देखो जो शूट एपिकल ऑर्गेनाइजेशन है ना, ऐसी रूट एपिकल ऑर्गेनाइजेशन का क्वेश्चन है, ठीक है, उसमें भी आपकी जो एपिकल सेल थ्योरी और हिस्टोजन सेल थ्योरी सेम चलने वाली है। सो फर्स्ट अब इसमें पढ़ेंगे apical cell theory. Apical cell theory ये किसने दी थी, ये होम होम्स होम्सपर ने दी थी और इसको सपोर्ट किसने करा था, नेगले ने करा था। इस अकॉर्डिंग में, इस थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या कहता है, जो रूट और शूट एपिक्स होते हैं वो केवल और केवल एक सिंगल मेरिस्टेमेटिक एपिकल सेल को क्या करते हैं, कंसिस्ट करते हैं, जो डिवाइड होकर पूरी प्लांट बॉडी को फॉर्म करता है। अब जो एक्टिविटी होती है सिंगल एपिकल सेल्स की, वो क्या करेगी, वो लीड करेगी पूरे एंटायर प्लांट को। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं अभी जो single type of, such type of single apical cell is found in higher algal forms like Dictyota, Sargassum and Fucus, bryophytes and some pteridophytes. Now move to the next question. इसकी फिगर देख लेते हैं क्योंकि फिगर बोला है इसकी। तो इन्होंने देखो क्या हुआ है यहाँ पर, यहाँ पर ये जो पूरी की पूरी एपिकल सेल है ये क्या है, ये ट्रायंगुलर, ट्रायंगुलर है और ये माना गया है कि जो सारी की सारी पूरी पूरी बॉडी बनेगी वो किससे बनेगी, वो इसी से बनेगी। ओके, यहाँ पर मैंने आपके लिए एल एस ऑफ इक्विसेटम, जो now move to the next question, histogen theory. Histogen theory किसने दी थी, हैंस्टेन ने दी थी। अब इस अकॉर्डिंग के, इस थ्योरी के अकॉर्डिंग जो रूट और शूट एपिक्स है प्लांट्स की वो क्या कर रही है, वो तीन मेरिस्टेमेटिक रीजन्स या फिर हिस्टोजेंस को क्या करेगी, कंसिस्ट करेगी। फर्स्ट आता है dermatogen, periblem and next one is plerome. So dermatogen क्या होता है, डर्मेटोजन एक आउटर मोस्ट सिंगल लेयर्ड होती है। ये क्या करती है, डिवाइड करती है एंटी क्लिनिकली। एंटी क्लिनिकली का मतलब क्या है, परपेंडिकुलरली क्या करेगी, डिवाइड करेगी। क्या करेगी, परपेंडिकुलरली डिवाइड करेगी। ओके, अब ये क्या करता है, अब ये डर्मेटोजन किसको राइज करने वाला है, एपिडर्मिस। और आप सबको पता है कि एपिडर्मिस क्या होती है, outer most layer of the plant होती है। नेक्स्ट डर्मेटोजन पर चलते हैं। नेक्स्ट डर्मेटोजन क्या है, पेरिब्लम है। इसमें क्या आता है, ये जो पेरिब्लम हिस्टोजन है ये क्या होता है, ये सिंगल लेयर्ड होता है और धीरे धीरे मल्टी लेयर्ड में कन्वर्ट हो जाता है। अभी हिस्टोजन किसको राइज करने वाला है, हाइपोडर्मिस को, कॉर्टेक्स को और एंटोडर्मिस को। Now move to the last पैरोजन, sorry last histogen. Last histogen is plerome. अभी क्या होता है, ये इनर मोस्ट हिस्टोजन होता है जो क्या रहता है, सिचुएटेड रहता है सेंट्रल रीजन में। अभी किसको करेगा, वैस्कुलर सिलेंडर्स को करेगा, राइज करेगा। इसमें क्या क्या आता है आपके, पेरिसाइकल हो गया, मेडुलरी रेज हो गई, जाइलम, फ्लोएम और पिथ हो गया। देखो यहाँ पर फिगर में देखो, ये ला-, अंदर वाला क्या हो गया, प्लेरियम हो गया। प्लेरियम के बाद ये वाली जो लेयर है और ये वाली लेयर है होगी पैली, पेरीब्लेम, ठीक है। And last one is dermatogen. Okay, अब ये जो रूट केस के, रूट एपिक्स के केस में क्या होता है, हेस्टन ने प्रपोज किया था एक और हिस्टोजन जिसका नाम था कैलेप्ट्रोजन। अब कैलेप्ट्रोजन किसकी फॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, वो रूट कैप के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। लेकिन ये रूट कैप भी केवल और केवल मोनोकॉट्स में आपको दिखाई देगी। ये आती है हमारी tunica, tunica corpus theory. Tunica corpus theory में भी देख रहे थे, ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी में इस थ्योरी में क्या माना गया है, ये जो कंसीडर की गई है planes of cell division in the apex, apex में देखी गई है ये भी। अब इस थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या होता है, जो एपिकल रीजन होता है शूट का वो दो जोन्स को कंटेन करेगा, एक ट्यूनिका को और एक कॉर्पस को। अब ट्यूनिका क्या होती है, ट्यूनिका में comprise two outer layers designated as L one and L two. Tunica दो आउटर लेयर्स को कंसिस्ट करने वाली, जिसमें एल वन और एल टू उनके नाम रख दिए। इसकी सेल्स क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं एंटी क्लिनिकली। मैंने एंटी क्लिनिकली आपको बता दिया, जो परपेंडिकुलर और 90 डिग्री के एंगल पर क्या करे उसको डिवाइड करे। ओके, ट्यूनिका क्या करती है, कंट्रीब्यूट करती है on, only to the surface growth. Surface growth के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, ट्यूनिका रिस्पॉन्सिबल है। ट्यूनिका सिंगल हो सकती है, सिंगल लेयर्ड हो सकती है या फिर मल्टी लेयर्ड हो सकती है। जब ये मल्टी लेयर्ड होगी, when it is multi layered then outer most layer will be form epidermis. जब ये मल्टी लेयर्ड होगी तो ये क्या बनाएगी, एपिडर्मिस बनाएगी, और जो अदर लेयर्स है वो क्या करेगी, वो इंटरनल टिश्यूज़ को जनरेट करेगी। कॉर्पस में क्या आता है, जो कॉर्पस होता है, corpus a mass of cells enclosed by tunica. जो ट्यूनिका इनक्लोज करती है जिन सेल्स को, उनको हम क्या करते हैं, उनको हम कॉर्पस कहते हैं। देखो यहाँ पर देखो, जो कॉर्पस है ये कॉर्पस सबसे अंदर रहता है, इसको कौन एनक्लोज कर रहा है, ट्यूनिका एनक्लोज कर रहा है। अब जो सेल्स ऑफ कॉर्पस है वो क्या रहते हैं, वो लार्जर होती है, और जो सेल्स ऑफ कॉर्पस होते हैं वो डिवाइड करती है, वो दोनों प्लेन्स में कर सकती है। पैरिक्लिनिकली, पैरिक्लिनिकली का मतलब है कि सरफेस के पैरेलल भी करेगी और एंटीक्लिनिकली मतलब परपेंडिकुलर भी करेगी, जिसकी वजह से क्या होगा, टिश्यू का वॉल्यूम इंक्रीज होगा। ओके, कॉर्पस किसके, कॉर्पस की वजह से क्या बनता है, कॉर्पस की वजह से कॉर्टेक्स और स्टील बनता है। Now move to the next point. इसमें जिम्नोस्पर्म्स क्या होते हैं, जिम्नोस्पर्म्स में क्या ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी को आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। जो इनके पास डिस्टिंक्ट जोन्स होते हैं, मिडल, जो भी आपका they have a distinct zone in the middle called central mother cells which contributes to the developing shoot tip. Okay, next question आता है write short note on the following. अब इनको आपको शॉर्ट नोट्स बनाने राइजोम्स पर, ट्यूबर पर, बल्ब्स पर और कॉम्स पर। आपको पहले बता देती हूँ ये चारों के चारों स्टेम के मॉडिफिकेशंस है। ओके, अगर आपसे पूछ भी ले कि स्टेम के मॉडिफिकेशंस को डिफाइन कीजिए तो आप स्टेम के मॉडिफिकेशन में वाले क्वेश्चंस डाल सकते हो, राइजोम, ट्यूबर, बल्ब्स और कॉम्स। ओके, सो राइजोम्स क्या होते हैं, राइजोम्स थिक होते हैं और ब्राउनिश स्टेम होते हैं। ये प्रोस्ट्रेट होते हैं। प्रोस्ट्रेट का मतलब क्या था, ये हॉरिजॉन्टली ग्रो करेंगे अलोंग the soil surface और डोर्सी वेंट्रल होते हैं। नोड्स और इंटरनोड्स प्रेजेंट होते हैं। अगर आपको स्टेम, स्टेम पता करने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि उसके ऊपर क्या हो, नोड्स हो और दो नोड्स के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसको हम इंटरनोड्स जानते हैं, तो वो होंगे। स्केली लीव्स प्रेजेंट होती है इसमें, इसमें टर्मिनल बर्ड्स और एसेसरी बर्ड्स होती है प्रेजेंट। अब जो राइजोम्स है वो दो तरीके से क्या करेगा, ग्रो करेगा, एक वर्टिकली ग्रो करता है और एक हॉरिजॉन्टली ग्रो करता है। वर्टिकली में हम क्या करते हैं, ग्रोज ऑब्लिकली, जिसको किस नाम से भी जानते हैं, रूट स्टॉक के नाम से जानते हैं। इसके एग्जाम्पल हो गया बनाना और एलोकेसिया। हॉरिजॉन्टली में क्या करता है, हॉरिजॉन्टली में ही ग्रो करेगा हॉरिजॉन्टली। अब हॉरिजॉन्टल भी दो तरह का होता है, एक सिम्पोडियल और एक मोनोपोडियल। सिम्पोडियल के एग्जाम्पल है जिंजर, टर्मेरिक और कैना। मोनोपोडियल के एग्जाम्पल है लोटस, टेरिस और निम्फिया।
Okay, now move to the next question, tuber. Tuber क्या होता है? ये भी एक स्टेम की मॉडिफिकेशन है, ठीक है। अभी क्या होता है, ये स्वेलन होती है, जो भी इसका एंड होता है टिप्स पे से ये फूल जाती है एक specialised underground branch of stem से। ओके, ये जो स्टोर, ये क्या करती है, अब इनका काम क्या होता है, इनका फंक्शन क्या होता है, ये फूड को स्टोर करती है। फूड भी कौन सा, कार्बोहाइड्रेट को स्टोर करती है। इस पर भी क्या होंगी, नोड्स होंगी, इंटर नोड्स होंगी, स्केली लीव्स होंगी, एक्सिलरी बर्ड्स होंगी। अब एक्सिलरी बर्ड्स को क्या बोलते हैं, एक्सिलरी बर्ड्स को आइज बोलते हैं। अब जो स्पाइरली अरेंज डिप्रेशंस होते हैं उनको आइज बोलते हैं, जो कि क्या होती है, जो कि नोड्स होती है एक्चुअली। अब इसमें इंटर नोड्स ऐसे हमें अलग से नहीं दिखाई देते, आर नॉट डिस्टिंक्ट, मतलब हमें उनको आसानी से हम नहीं देख पाएंगे। एडवेंटिशियस रूट्स भी नहीं दिखाई देती है ट्यूबर पर। ट्यूबर में दो डिस्टिंक्ट एंड्स होते हैं, एक बेसल एंड जिसको हम हील के नाम से जानते हैं, ये स्टेम के नियर होता है, और एक एपिकल एंड होता है जिसको हम रोज़ के नाम से जानते हैं। ये नियर ऑफ दी बर्ड्स होते हैं, नोड्स होते हैं, और ये ज़्यादा होते हैं एपिकल रोज़ एंड पर। ओके, ये आप इसकी फिगर देख सकते हो, पोटैटो इसका एग्जाम्पल हो गया, ये आइज हो गई, ये इसका एपिक्स हो गया, ये रोज़ एंड हो गया। और पोटैटो का जो साइंटिफिक नेम होता है वो होता है Solanum tuberosum. Now move to the next question. Next point is bulb. Next bulb में क्या होता है, ये बल्ब क्या होता है, condensed disc like spherical pyriform underground stems होते हैं। ये थोड़ी ब्लर आ गई है, मैं आपको डिक्टेट कर देती हूँ तो आप इसको ध्यान रखना। It bears the whorls of fleshy leaves. इसमें क्या रहता है, इसमें फ्लैशी लीव्स रहती है। Upper surface of disc stem slightly conical, central placed apical bud, axillary bud, scales leaves. अब जो इनर स्केल लीव्स होती है वो फ्लैशी और थिक होती है, आउटर स्केल लीव्स क्या होती है, थिन और ड्राई होती है। बल्ब में क्या होता है, जो लीव्स होती है, बल्ब में देखो लीव्स ही स्टोर करती है फूड को, फूड मटेरियल को स्टेम नहीं करती है। एरियल शूट्स ऑफ अनियन, जो एरियल शूट्स ऑफ अनियन होती है उसको हम स्कैप के नाम से जानते हैं। बल्ब्स भी दो तरह के होते हैं, एक ट्यूनिकेटेड बल्ब्स और एक होते हैं स्केली या फिर एम्ब्रिकेट बल्ब्स। अब ट्यूनिकेटेड बल्ब्स की बात करते हैं, ट्यूनिक, ट्यूनिक मतलब कवर, मीन्स क्या होगा, फ्लैशी और scaly leaves surrounds the apical buds in the form of concentric rings known as tunicated bulb. And if we talk about the scaly or imbricated bulbs, so these scales leaves are not, uh, concentric but are, uh, concentric but are arranged loosely like a pet, uh, petal of a flower overlapping each other at the margins. Means क्या है, यहाँ पर क्या करेंगे, ओवरलैप करेंगे, लेकिन यहाँ पर ट्यूनिकेटेड में क्या करेगा, ट्यूनिकेटेड में कवर करेगा कंसेंट्रिक रिंग्स को। ओके, आप इसका एग्जाम्पल देख सकते हो अनियन। कॉम्स, कॉम्स क्या होते हैं, कॉम्स भी एक अंडरग्राउंड स्टेम है। ओके, ये क्या होती है, ये थिक होती है, सॉलिड होती है और मोर और लेस राउंडेड होती है अंडरग्राउंड स्टेम में।
यहाँ पर फ्यू इंटरनोड्स होते हैं, कुछ ही इंटरनोड्स होते हैं और इनको हम क्या बोलते हैं, कंडेंस फॉर्म होती है राइजोम की, covered with loose sheetly scales arise from the nodes. इसका एग्जाम्पल है जैफरिन। ये मैंने आपके लिए यहाँ पर पिक्चर लगाई है, आप देख सकते हो इसको। Now move to the next question, discuss the causes of apomixis. अब इस एपोमिक्सिस के आपको कॉजेज बताने हैं, बट कॉजेज समझाने से पहले पहले समझ लेते हैं एपोमिक्सिस होता क्या है। बेसिकली एपोमिक्सिस होता है formation of seed without the fertilization. Okay, अब यहाँ पर क्या होगा, सीड का फर-, सीड फॉर्म हो जाएगा फर्टिलाइजेशन के बिना। सो, यहाँ पर क्या होता है, फर्टिलाइजेशन सॉरी एपोमिक्सिस भी जो होता है वो दो तरह के होता है, एक स्पोरोफाइट और एक गैमेटोफाइट। स्पोरोफाइट को हम क्या बोलते हैं, एडवेंटिव, एडेंटिव एम्ब्रियो बोलते हैं। इसमें बेसिकली होता क्या है, देखो जो भी एम्ब्रियो बनेगा ना वो एम्ब्रियो किससे बनेगा, एम्ब्रियो सेक की किसी भी बाहर से, बाहर कोई भी सेल होगी उससे बन जाएगा, या तो वो न्यूसिलस से बन जाएगा या फिर वो इंटेग्यूमेंट से बन जाएगा। देखो यहाँ पर कोई भी डिप्लॉइड सेल हो गई एक्सेप्ट एम्ब्रियो सेक, क्या होगा, ये एम्ब्रियो टू एन होता है और क्या बन गया, एडवेंटिव एम्ब्रियो बन गया। Next gametophytic apomixis, gametophytic apomixis क्या होती है। अब इस मिक्सिस, इस एपोमिक्सिस में क्या होगा, जो एम्ब्रियो सैक होगा वो माइटोटिकली फॉर्म्ड करेगा एक डिप्लॉइड सेल को, इसमें ओव्यूल में मियोसिस में नहीं जाएगा, मियोसिस नहीं करता है ये वाला। Embryo development in this type of apomixis occurs independent of fertilization. Other term for such embryo sac development is apomeiosis. Basically क्या है, यहाँ पर जो भी होगा वहाँ पर स्पोरोफिटिक में क्या आता है, स्पोरोफिटिक में एम्ब्रियो, अ, किसी एग सेल को फर्टिलाइज ना कर कर किसी और से बना था, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होता है। अब जो एपोमियोटिक एम्ब्रियो सैक होता है वो फर्दर दो टाइप्स में डिवाइड हो जाता है, एक डिप्लोस्पोरी और एक एपोस्पोरी। अब डिप्लोस्पोरी में क्या होता है, जो एम्ब्रियो सैक है, एम्ब्रियो सैक क्या होता है, टू एन होता है। एम्ब्रियो सैक के बाद एग, एग भी क्या होगा, टू एन होगा। तो क्या होगा, जो, अ, विदाउट फर्टिलाइजेशन एग को बिना, अ, फर्टिलाइज करे क्या बन जाएगा, एम्ब्रियो बन जाएगा, जिसको हम क्या बोलेंगे, डिप्लोस्पोरी बोलेंगे। Okay, and if I talk about the apospory, apospory में क्या होगी, any diploid cell of the sporophyte. यहाँ पर स्पोरोफाइट की कोई भी एक डिप्लॉइड सेल है जो कि क्या बनाएगी, एम्ब्रियो सैक बनाएगी। एम्ब्रियो सैक के बाद क्या बनेगा, डिप्लॉइड एम्ब्रियो बनेगा और इस टर्म को हम क्या बोलेंगे, एपोस्पोरी बोल देंगे। Now move to the next. अब आते हैं कॉजेज ऑफ एपोमिक्सिस। अब कॉजेज क्या क्या होते हैं एपोमिक्सिस के। सो फर्स्ट कॉज क्या होता है, फर्स्ट कॉज होता है bypassing of meiosis during embryo sac formation. भाई मियोसिस की, अ, मियोसिस को बाईपास कर जाना एम्ब्रियो सैक फॉर्मेशन के दौरान। Development of embryo from egg independent of fertilization, a process known as parthenogenesis. जो भी एम्ब्रियो फॉर्म हो रहा है किससे, एग से, वो क्या है, उसमें फर्टिलाइजेशन नहीं हो रही, जिसको हम पार्थोजेनेसिस के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पर क्या होगा, फॉर्मेशन होगा वाइबल एंडोस्पर्म का बाय फर्टिलाइजेशन। इंडिपेंडेंट प्रोसेस होती है, फर्टिलाइजेशन के बाद होती है एक स्पर्म सेल से। इंपॉर्टेंस क्या होती है, इंपॉर्टेंस देख लेते हैं एपोमिक्सिस की। It is the important for genetic improvement and commercial success of hybrids of the crop plants. Second आती है एपोमिक्सिस, किसके एपोमिक्सिस की वजह से क्या होता है, प्रोडक्शन ऑफ सीड्स होता है, जिसकी वजह से क्या होता है यहाँ पर without involving the process of meiosis और सिनगैमी। ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन में। एपोमिक्सिस किसको रोकती है, apomixis prevents the loss of specific characters in the hybrid so that the hybrid can be propagated form seeds without conducting hybridization again and again. Okay, now move to the next point. Apomixis doesn't evolve meiosis, hence no segregation and recombination of chromosomes occur. Now move to the next point. Adventitive embryos are useful in agriculture and horticulture because of genetic uniformity and superior disease resistance. ये क्या करती है, ये हेल्प करती है क्रॉप्स स्पीशीज़ को because it leads to the formation of large genetically uniform population with, uh, better hybrid vigor. And last one is it include rapid generation and multiplication of superior forms through, uh, through seed germplasm. Okay, next question. Now question number 6, define compatibility. Differentiate between intraspecific and interspecific compatibility. Also यहाँ पर हम फैक्टर्स डिस्कस करेंगे एंड उसको ओवरकम करने के मेथड्स भी देखेंगे। So the process in which male gamete is not able to fuse female gamete due to various factors is known as the incompatibility. होता क्या है यहाँ पर जो पोलन्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, वो फेल्स हो जाते हैं जर्मिनेट करने के लिए, या फिर जो पोलन ट्यूब है वो एम्ब्रियो सैक तक पहुँच ही नहीं पाती है, जिसकी वजह से क्या होता है, जिसकी वजह से एक टर्म अराइज होती है जिसको हम कंपैट-, इनकम्पैटिबिलिटी के नाम से जानते हैं। Now types of incompatibility, we will study the two types of incompatibility. One is intraspecific. Intra means आप अपने एक ही, एक ही फ्लावर में या एक ही प्लांट में होने वाले हैं। Inter, inter means different. Okay, so intra specific incompatibility की अगर हम बात करेंगे, ये क्या होता है, ये individual of the same species, जो मैंने अभी आपको बता दिया कि किसमें होता है, ये सेम स्पीशीज के बीच में होता है। Also it prevents self fertilization. अभी किसको प्रिवेंट करते हैं, सेल्फ फर्टिलाइजेशन को। And also following, uh, flowering plants have evolved several unique mechanism for rejecting the self incompatibility pollen. तो जो इनकम्पैटिबल पोलन्स होते हैं उनको रिजेक्ट करने के लिए यूनिक मैकेनिज्म होती है किसके पास, जो फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं। नेक्स्ट अब हम सम-, अ, सेल्फ कम-, अ, सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी को क्लासीफाई कर रखा है। गैमेटोफिटिक सेल्फ incompatibility and sporophytic self incompatibility के अंदर। सो गैमेटोफिटिक सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी में क्या होगा, ये कंपैटिबिलिटी कब होगी, जब पोलन, जो पोलन ट्यूब है वो आ, क्या करेगी, स्टाइल के अंदर ग्रोथ ही नहीं कर पाएगी। जो स्टाइल है वो क्या नहीं कर पाएगी, वो पोलन ग्रोन को, पोलन ट्यूब को अंदर ग्रोथ नहीं करने देगी। But if we talk about the sporophytic self incompatibility, इसमें क्या होता है, जो पोलन ट्यूब है, पोलन ट्यूब स्टिग्मा के अंदर ही पेनिट्रेट नहीं कर पाएगी। यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दे रखे हैं। नाउ एडवांटेजेस क्या होंगे, अब एडवांटेजेस ऑफ इंट्रास्पेसिफिक इनकम्पैटिबिलिटी क्या होंगे, ये प्रमोट करेगा क्रॉस पॉलिनेशन को, इंश्योर करेगा a certain degree of heterozygous, heterozygosity और ना पॉपुलेशन। ऑब्वियसली बात, अगर क्रॉस पॉलिनेशन होगी तो हेट्रोजाइगसिटी आ जाएगी पॉपुलेशन में। ये मेजर फैक्टर करेगा किसमें, इवोल्यूशन ऑफ द स्पीसीज में। Also it is extremely wide spread among, among the flowering plants. Now on the basis of the morphological features, अब मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स की अगर हम बात करेंगे, जो सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी है उसको भी दो टाइप्स में डिवाइड कर रखा है। First one is heteromorphic type and second one is homomorphic type. Talk about the heteromorphic type. Hetero means क्या होता है, यहाँ पर इस इनकम्पैटिबिलिटी में क्या होगा, जो सेम स्पीशीज है वो प्रोड्यूस करेगी more than one type of morphological flowers को। जो एक स्पीशीज होगी वो एक से ज़्यादा मॉर्फोलॉजिकल प्लांट फ्लावर्स को क्या करने वाली, प्रोड्यूस करने वाली है। The plant showing such type of incompatibility show differences in floral structures. अब क्या होगा, जैसे यहाँ पर लेंथ ऑफ स्टाइल डिफरेंट हो जाएगी या फिर एंथर की जो लेंथ है वो डिफरेंट हो जाएगी। यहाँ पर अब हम दो टर्म्स पढ़ेंगे, एक डाई स्टाइल एंड एक ट्राई स्टाइल। सो डाई स्टाइल में क्या होगा, देखो यहाँ पर नाम से ही पता चल रहा है स्टाइल कितनी है, डाई, डाई मीन्स टू, तो यहाँ पर दो स्टाइल्स प्रेजेंट होगी। अब इसमें क्या होगा, एक एग्जाम्पल दे रखा है प्रीमुला। प्रीमुला में क्या होता है, जो प्लांट्स होते हैं वो two types of flowers contain करते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, एक होता है थ्रम। थ्रम क्या होगा, थ्रम होगा जिसमें आपका क्या होगा, शॉर्ट स्टाइल होगी और हायर एंथर्स होंगे। Thrum, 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 thrum means short, thrum short style and high anthers. If we talk about the other, other को हम क्या बोलेंगे, पिन बोलेंगे, जिसमें इसका अपोजिट हो जाएगा। अभी शॉर्ट स्टाइल थी लेकिन पिन में क्या हो जाएगा, लॉन्ग स्टाइल हो जाएगी एंड और लो एंथर्स हो जाएंगे। फिर क्या होगा, जो पोलन ग्रेन्स होंगे हाई एंथर्स वाले वो किस पर, would, would fall and stick to stigma of long style of pin flowers. ये क्या कर जाएंगे, बेसिकली क्रॉस पॉलिनेशन कर जाएंगे। देखो यहाँ पर आप फिगर में देखना, ये क्या है, ये थ्रम वाली फिगर हो गई, ये पिन वाली फिगर हो गई। तो ये जो इसका स्टिग्मा है, स्टिग्मा क्या हो गया, स्टिग्मा इसका लोअर हो गया और इसका क्या हो गया, एंथर्स क्या हो गए, एंथर्स इसके अपर हो गए, मतलब ऊंचे हो गए। But if we talk about the pin, pin में क्या होगा, जो स्टिग्मा होगा वो ऊपर होगा और एंथर्स क्या होंगे, एंथर्स नीचे होंगे, जिसकी वजह से ये आपस में क्या नहीं कर पाएंगे, पॉलिनेट नहीं कर पाएंगे। बट अगर हम यहाँ पर देखेंगे, स्टिग्मा में देखेंगे तो ये वाला जो होगा, ये वाला इसके साथ चला जाएगा, ये वाले इन वाले एंथर्स के साथ चला जाएगा, और जो यहाँ के एंथर्स होंगे, यहाँ के एंथर्स किसको पॉलिनेट कर देंगे, यहाँ के एंथर्स इस वाले स्टिग्मा को पॉलिनेट कर देंगे। I hope आपको ये समझ में आया होगा। Now move to the next. अब यहाँ पर ट्राई स्टाइल की बात करेंगे हम। ट्राई स्टाइल मीन्स यहाँ से नाम से ही पता चल रहा है यहाँ पर कितनी स्टाइल्स रहने वाली है, यहाँ पर थ्री स्टाइल्स रहने वाली है। ट्राई स्टाइलिश फ्लावर्स जैसे ऑक्सालिस में क्या होता है, there are anthers and styles of three different sizes. यहाँ पर थ्री डिफरेंट साइजेस की होने वाली है, आप फिगर में देख सकते हो। यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या है, ये क्या हो गया, ये ओवरी हो गई, स्टाइल क्या है इसकी बड़ी है, लेकिन एंथर्स इसकी क्या है, एंथर्स नीचे है। एंड इस वाली में क्या होगा, इस वाली में जो ओवरी है या फिर आप बोल सकते हो स्टाइल है, ये थोड़ी नीचे है और एंथर्स बहुत ज़्यादा ऊपर हो गए। इसमें क्या है, ये बहुत ही ज़्यादा नीचे हो गई और इसमें एंथर्स बहुत ज़्यादा ऊपर हो गए। तो ये था हमारा ट्राई स्टाइल। और यहाँ पर हेटेरोमॉर्फिक टाइप फिनिश होता है। Now we will talk about the homomorphic type. Homomorphic type में क्या होता है, it consist only one type of flowers in all the individual of a same species. इसमें सेम स्पीशीज के क्या करेंगे, केवल और केवल एक ही टाइप के फ्लावर्स को कंटेन करने वाले हैं, यहाँ पर कोई भी फ्लोरल डिफरेंसेस नहीं आते हैं। Okay, now move to the next one is intra specific incapability. Intra specific incompatibility क्या होता है, this type of incompatibility involves, uh, involves prevention of fusion of the gametes between members of different species. अब क्या होगा, किसकी वजह से होता है ये interspecific incompatibility? The non proteinaceous substances such as phlonis, carbohydrate and proteins. Also यहाँ पर क्या होता है, ये सब क्या रहता है, ये स्टिग्मा पर प्रेजेंट रहते हैं, जिसकी वजह से क्या नहीं हो पाता, इंटरस्पेसिफिक इनकम्पैटिबिलिटी कॉज हो जाती है। अब ये, अ, किसकी वजह से होता है, ये सपोज क्या किया जाता है, यहाँ पर ये देखा जाता है कि जो भी आपके, अ, मोर देन वन जीन होंगे डिफरेंट लोकाई के, वो कंट्रोल करते हैं इस इनकम्पैटिबिलिटी को। अब इसके फैक्टर्स क्या क्या होते हैं इनकम्पैटिबिलिटी के, सबसे पहले क्या होगा, पोलन वॉल प्रोटीन्स होंगे। पोलन वॉल प्रोटीन्स ये एक मेजर फैक्टर माने जाते हैं इनकम्पैटिबिलिटी के। अब यहाँ पर देखो हैसलोप या फिर हैरिसन ने क्या कंसीडर किया था, उन्होंने कंसीडर किया था जो स्पोरोफिटिक इनकम्पैटिबिलिटी है वो किसकी वजह से आती है, जो स्पोर होता है, स्पोर आपको पता होगा, स्पोर दो से दो स्ट्रक्चर से मिलकर बनता है या फिर दो लेयर से मिलकर बनता है, जिसमें क्या होता है, एक होती है एक्साइन, एक्साइन होती है बाहर वाली एंड अंदर वाली को हम बोलते हैं एंटाइन। तो इन्होंने क्या बोला कि जो एक्साइन है, एक्साइन के जो प्रोटीन्स हैं उनके वो कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं जिसकी वजह से स्पोरोफिटिक इनकम्पैटिबिलिटी कॉज हो जाती है। If we talk about the intine, intine में क्या हो जाता है, एंटाइन में गैमेटोफिटिक इनकम्पैटिबिलिटी हो जाएगी उसके प्रोटीन्स की वजह से। नाउ सेकंड कॉज क्या हो सकता है, स्टिग्मा सरफेस प्रोटीन्स हो सकते हैं। जो प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं स्टिग्मा सरफेस पर, उनको माना जाता है कि वो पोलन को रिकॉग्नाइज कर रिकॉग्नाइज नहीं कर पाते और उनको रिजेक्ट कर देते हैं। इंट्रास्पेसिफिक क्रॉसेज में it has been noted that water soluble substances release from the stigma inhibit pollen germination. और यहाँ से एक वाटर सॉल्युबल सब्सटेंसेस रिलीज होते हैं स्टिग्मा की सरफेस से, जो कि पोलन जर्मिनेशन को इनहिबिट कर देते हैं। नाउ इसके अब हम मेथड्स की बात करेंगे, मेथड्स टू ओवरकम इनकम्पैटिबिलिटी। इसके हम ट्वेल्व टू थर्टीन देखेंगे, बट इसमें से मैं केवल आपको दो या तीन ही बताऊंगी जो आपको आ, मतलब पूछा गया एग्जाम में। एग्जाम में पूछा जाएगा कि एक या दो को आप डिफाइन करना है या फिर प्रॉपर आपको इस पर एक नोट लिखना है। सो फर्स्ट आती है मिक्स पॉलिनेशन और यूज ऑफ मेंटर पोलन। इसमें क्या होता है, जो the stigma can be pollinated by the mixture of the incompatible and compatible pollens. देखो भाई, जब क्या होता है, स्टिग्मा हो गया, स्टिग्मा पर क्या आकर लैंड करता है, स्टिग्मा पर पोलन आकर लैंड करता है। जब स्टिग्मा पोलन पर आकर लैंड करेगा तो क्या होगा, ये अंदर जाएगा इसके, ठीक है, यहाँ पर पोलन ट्यूब ग्रोथ होगी। लेकिन इस पोलन ट्यूब से पहले ही क्या होता है, जो स्टिग्मा होता है वो कुछ प्रोटीन्स को सिक्रीट करता है, जिसकी वजह से क्या होता है, जिसकी वजह से ये जो पोलन्स होते हैं अगर वो उसको कंपैटिबल लगते हैं तो वो पोलन ट्यूब अंदर क्या करने देता है, पोलन ट्यूब को अंदर ग्रो करने देगा। लेकिन अगर कंपैटिबल नहीं लगेंगे स्टिग्मा को तो ये इसको रिजेक्ट कर देगा। अब इसको रोकने के लिए मिक्स पॉलिनेशन या फिर मेंटर पोलन का यूज़ करते हैं। अब इसमें क्या होगा, जो भी मिक्सचर होगा इनकम्पैटिबल और कंपैटिबल पोलन्स का, अब कंपैटिबल पोलन्स को जानते हैं मेंटोर के नाम से, ठीक है, ये या फिर मेंटोर या फिर रिकॉग्निशन पोलन के नाम से। ये क्या करता है, जब मेंटोर पोलन आता है, ये कंपैटिबल पोलन होगा, ऑब्वियसली होगा, तो वो क्या करेगा, जो भी इसकी रिकॉग्निशन प्रोटीन्स होंगे कंपैटिबल पोलन के, वो क्या कर देंगे, इसको मास्क कर देंगे और इनहिबिशन यहाँ पर रुक जाएगा, जिसकी वजह से जो इनकम्पैटिबल इनकम्पैटिबल पोलन्स होंगे वो भी अंदर क्या कर जाएंगे, ग्रो कर जाएंगे। ओके, नेक्स्ट आता है intra ovarian pollen pollination. Intra ovarian pollination में क्या होता है, इसमें होता है जो इनकम्पैटिबिलिटी होती है वो स्टिग्मा पर ही क्या कर जाती है, वो स्टिग्मा पर या फिर स्टाइल पर क्या कर जाती है, ओवरकम कर जाती है। इंट्राओवेरियन पॉलिनेशन में क्या होता है, इसको हम किसकी वजह से करते हैं, स्लिट या फिर पोर्स की वजह से। अब यहाँ पर क्या करते हैं, जो ओवरी है उसको स्टेरिलाइज कर देंगे इथेनॉल से और दो होल्स से, और दो होल्स बनाए जाते हैं इसके अंदर। अंदर क्या बनाए जाते हैं, दो होल्स बनाए जाते हैं ओवरी के अंदर। एक होल किस लिए यूज होता है, एक होल को हम यूज करेंगे इंजेक्टिंग इंजेक्टिंग पोलन ग्रेन्स और अदर होल को यूज़ करते ejecting air. The holes are sealed. जो होल है अब उन होल्स को किसके, किससे सील कर देंगे, पेट्रोलियम जेली से, और पोलन को क्या कर देंगे, पोलन को अलाउ कर देंगे या जर्म, ओवरी के अंदर जर्मिनेट करने के लिए। ओके, ये जो मेथड है ये पेपरवेसी के मेंबर्स के अंदर देखा जाता है। थर्ड मेथड आता है स्टब पॉलिनेशन। स्टब पॉलिनेशन में क्या होता है, इसमें स्टिग्मा को रिमूव कर दिया जाता है और पोलन को प्लेस कर दिया जाता है डायरेक्टली स्टिग्मा के, सॉरी डायरेक्टली स्टाइल के अंदर। Those incompatibilities that are restricted to the stigma or to the length of the style can be overcome by removing the stigma or part of the style. भाई जो भी स्टिग्मा प्रॉब्लम कर रहा है या फिर length of the style problem कर रही है तो क्यों ना हम उसी को निकाल दें। तो इसमें भी ये यही करते हैं कि अगर स्टिग्मा पर कोई प्रोटीन्स ऐसे है जिसकी वजह से पोलन्स अंदर ग्रो नहीं कर पा रहे या पोलन ट्यूब नहीं बन पा रही, तो यहाँ से स्टिग्मा को हटा देते हैं, या फिर ज़्यादा बड़ी लेंथ होती है अगर इसकी स्टाइल की, तो स्टाइल की लेंथ को भी डिक्रीज़ कर देते हैं। अब देखो यहाँ पर एक एग्जाम्पल दे रखा है इपोमिया ट्राइकार्पा। इपोमिया ट्राइकार्पा में क्या होता है, जो स्टिग्मेटिक सरफेस होती है वो क्या होती है, प्राइमरी साइट हो जाती है इनकम्पैटिबिलिटी की। तो यहाँ से जो प्राइमरी साइट है इनकम्पैटिबिलिटी को उसी को निकाल देते, that means stigma को इन्होंने हटा दिया है, जिसकी वजह से अब यहाँ पर कोई भी इनहिबिशन नहीं होगा पोलन ट्यूब का। एक एग्जाम्पल है निकोशिया टेबोरेकम का। यहाँ पर क्या होता है, जो स्टाइल होती है वो बहुत ज़्यादा लंबी होती है अगर हम आ, किसी और स्पीशीज़ की बात करें तो, जिसकी वजह से क्या होता है पोलन ट्यूब फेल्स हो जाते हैं ओव्यूल तक पहुँचने के लिए। तो इससे अच्छा क्या करते हैं, वो large part of the style को हटा देते हैं एंड यहाँ पर क्या हो जाती है, क्रॉसिंग सक्सेसफुल हो जाती है। Now move to the next method. Next method is bud pollination. अब इतना इनको डिटेल में पढ़ने की नीड नहीं है, थ्री मेथड्स आप लोगों के लिए इनफ है। तो इसमें आता है बड पॉलिनेशन, फोर्थ फिफ्थ आता है इन विट्रो पॉलिनेशन, सिक्स्थ आएगा removal of stigma, modification of stigmatic surface, heat treatment आ जाएगा, इरेडिएशन आ जाएगा, chemical treatment, increased carbon dioxide level and and आ जाएगा parasexual hybridization. Now move to the next question, question number seven. Question number seven क्या है, what is vivipary explain. अब विविपैरी क्या होता है उसको एक्सप्लेन करना है। So mangrove plants possesses viviparous seeds, that is seed germinate to produce new plants when they are still attach to the parent tree. क्या कहते हैं, जो मैंग्रोव प्लांट्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो विविपैरस को पोजेसेस करते हैं, विविपैरस सीड्स को। अब विविपैरस सीड्स कौन से सीड्स होते हैं, जो ऐसे सीड होते हैं जो जर्मिनेट करते हैं और प्रोड्यूस करते हैं न्यू प्लांट्स को।
अभी कब जर्मिनेट करेंगे उन न्यू प्लांट्स को? ये अभी भी जो पेरेंट ट्री होता है उससे अटैच्ड रहते हैं। जो मेच्योर ट्री होगा वो क्या करेगा, the mature tree to which the seeds are attached provided with the nutrients and water for survival. अब जो मेच्योर ट्री है या फिर पेरेंट ट्री है वो क्या करने वाला है, इसको प्रोवाइड करने वाला है न्यूट्रिएंट्स और वाटर को इसके सर्वाइवल में। जब एक बार सीडलिंग मैच्योर हो जाएगा और पेरेंट ट्री उसको ड्रॉप कर देगा तो वो क्या करेगा, वो फ्लोट करता है वाटर के नीचे। ओके, अब उसके बाद क्या होगा, जो भी सीडलिंग होगा वो एबल रहेगा सर्वाइव करने के लिए वाटर में। कब तक रहेगा वो, जब तक वो, अ, अटैच नहीं हो जाता सॉइल में और उसकी रूट्स नहीं बाहर निकल कर आती है। ओके, नेक्स्ट कहता है this kind of viviparous reproduction. अब ये क्या किसको अलाउ करता है, रैपिड ग्रोथ को और एस्टेब्लिशमेंट ऑफ मैनग्रोव सीडलिंग्स को। एक बार once they come into contact, जब वे कॉन्टैक्ट में आ जाते हैं सबस्ट्रेटम के, तो ये क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं survival rate of the mangroves को in in unstable stratum and interstitial environment. इसका एग्जाम्पल क्या है, Bruguiera, Zygorhiza. Now question number eight, enlist the ecological importance of mangroves. ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। मैंग्रोव्स के देख लेते हैं यहाँ पर कुछ इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस। तो फर्स्ट क्या आता है, they protect shore lines from the damaging winds, waves and floods. Second कहता है जो मैंग्रोव्स होते हैं वो इम्प्रूव करते हैं वाटर क्वालिटी को। थर्ड पॉइंट क्या कहता है, थर्ड पॉइंट कहता है they collect sediments as it flows downstream and into the oceans. ये क्या करते हैं, सेडिमेंट्स को कलेक्ट करते हैं और फ्लो करते हैं डाउन स्ट्रीम में, ओशन में जाकर डायरेक्ट। नेक्स्ट कहता है this action, अब इसकी वजह से क्या होगा, प्रोटेक्ट करेंगे रोलर, अ, कोरल रीफ्स को और अदर अंडरग्राउंड इकोसिस्टम्स को जो कवर नहीं हो पाते और वो डिस्ट्रॉय नहीं हो पाएंगे इन डिपॉजिट्स की वजह से। नेक्स्ट कहता है they provide habit of, uh, habit to many terrestrial organism. Mangroves are among the first species to colonize mud and sandbanks flooded by sea water because of their high salt tolerance. इनके पास बहुत ज़्यादा हाई सॉल्ट टॉलरेंस, मतलब ये आराम से सैलिनिटी को शो करते हैं। मैंग्रोव हैबिटेट्स क्या करते हैं, प्रोवाइड करते हैं protection to different fishes and marine animals. Now question number is nine, which is the, uh, last question. Question is write short notes on the following. अब इन पर आपको शॉर्ट नोट्स लिखने हैं। फर्स्ट है रनर, सेकंड है ऑफसेट, स्टोलन, सकर एंड। तो वन बाय वन हम इनको पढ़ेंगे। फर्स्ट आता है, फर्स्ट है रनर। रनर क्या होता है, ये क्रीपिंग प्लांट्स होते हैं। एग्जाम्पल दे रखा है जैसे डूब ग्रास हो गई, ऑक्सैलिस हो गए और फ्रेगेरिया हो गई। ये क्या बनाते हैं, रनर्स बनाते हैं। यहाँ पर क्या होगा, जो एक्सिलरी बर्ड्स होती है लोएस्ट लीव्स की, वो स्लाइडली मॉडिफाइड ब्रांचेज होती है। The basal internodes of the buds elongate and horizontally trail along the ground soil. ये जो यहाँ पर होंगी ग्रो कैसे करेगी, ये हॉरिजॉन्टली ग्रो करेगी और जिसकी वजह से क्या होगा, ये पेरेंट प्लांट से ऐसे दूर होते चले जाएंगे। आप फिगर में देख सकते हो, ये, ये वाला पार्ट क्या है, ये वाला पार्ट है रनर, ठीक है। Now next to the.
Next question which is the stolon. Stolon क्या होता है? अब स्टोलन एक स्पेशल टाइप ऑफ रनर होता है जो क्या करता है, जो ग्रो करता है, doesn't grow horizontally from the beginning. वो शुरू से ही बिगिनिंग, बिगिनिंग में ही हॉरिजॉन्टली ग्रो नहीं करता। At first it grows upward like ordinary branches and then arches down to the meet the soil. और ये धीरे धीरे क्या होने लगता है, ये डा-, डाउन से थोड़ा सा ऊपर उठने लगता है, आर्चेज होने लगता है। और फिर कुछ टाइम के बाद क्या हो जाता है, ये पेरेंट प्लांट से, ये वाला पेरेंट प्लांट हो गया, वाला डॉटर प्लांट हो गया, और इससे थोड़ा अलग हो जाता है और इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं stolon. Now move to the next off, offset. Offset क्या होता है, ये एक्वेटिक प्लांट्स में पाए जाते हैं ज़्यादातर। ये भी एक तरह के रनर ही है, except they that they are shorter and thick, thicker. जो, अ, रनर होते हैं, रनर थोड़े बड़े होते हैं, बट ऑफसेट क्या होते हैं, ये थोड़े शॉर्टर और ये थोड़े थिकर होते हैं। इसका एग्जाम्पल है वाटर हाइसिंथ, ठीक है, इसका देख सकते हो आप इसमें। Now move to the next sucker. Sucker क्या होता है, sucker is also underground, underground, runner which soon grows up and forms a daughter plant offer, sorry after striking roots. अब यहाँ पर क्या कह रहा है, ये जो सकर है ये भी एक अंडरग्राउंड रनर्स है जो कि क्या करते हैं, जो जल्दी ग्रो अप कर जाते हैं, मतलब ऊपर की तरफ ग्रो करते हैं ये, ठीक है। और क्या बना लेते हैं, एक डॉटर प्लांट को बना लेते हैं जब ये स्ट्राइकिंग करते हैं रूट के साथ, मतलब जब ये रूट से मिल जाते हैं। एग्जाम्पल क्या क्या है इसके, अ, मेंथा है, ठीक है। Now next to the cladophyll. Cladophyll में क्या आता है, cladophyll is also phylloclade. Cladophyll को क्या बोलते हैं, फाइलोक्लैड बोलते हैं। जो इनकी मॉडिफिकेशंस होती है वो क्या करती है, the they are modification encountered in xerophytic plant. सबसे ज़्यादा ये जेरोफिटिक प्लांट्स में इनकी मॉडिफिकेशन देखी गई है। The modification help plant to minimise the water loss. अभी मॉडिफिकेशन हुई क्या है, इनकी वजह से जो प्लांट्स हैं, प्लांट्स में वाटर लॉस कम होता है, इसी वजह से जीरोफिटिक प्लांट्स में होता है। The growth of the leaves is checked and this reduces transpiration. ये ट्रांसपीरेशन को भी रिड्यूस करने वाला है। स्टेम्स क्या बन जाती है इसकी, फ्लैटेंड बन जाती है और स्वेलन हो जाती है। It is the cladophyllous and served as the photosynthetic organ. अब ये क्या करेगा, फोटोसिंथेसिस ऑर्गन भी, मतलब फोटोसिंथेसिस भी करता है। Now last point is, last point में क्या कहता है, सच फ्लैटेंड और swollen stem structure are called the phylloclade. इसका एग्जाम्पल आ जाएगा ओपेंशिया। आई होप लोग, आप लोगों को ये वीडियो समझ में आया होगा। आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। एक वीडियो में सारे क्वेश्चंस कवर नहीं कर, हो सकते हैं, तो आई विल ट्राई कि मैं आपके लिए एक और वीडियो बनाऊं जिसमें आपको बहुत सारे क्वेश्चंस इसी तरह से देखने को मिलेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत सारे क्वेश्चंस के साथ।